तो फ्रेंड्स, ये है Portronics का breeze plus. इस Speaker की मैं अनबॉक्सिंग पहले कर चुका हूँ, साउंड टेस्ट का वीडियो अपलोड हो चुका है और जो इसके बेसिक फीचर्स हैं वो मैं डिस्कस कर चुका हूँ। अब मैं आपको थ्री रीज़न देने वाला हूँ कि आपको ये Speaker क्यों लेना चाहिए। कुछ रीजंस ऐसे हैं इस Speaker के लिए जिसकी वजह से ये Speaker मार्केट में अभी ट्रू वैल्यू फॉर मनी बन जाता है। सो हम पहला इसका फीचर डिस्कस करते हैं। पहला फीचर जो इस Speaker का है वो ये है कि ये Speaker लो वॉल्यूम पर काफ़ी अच्छे बीट्स प्रोड्यूस करता है। अगर आप टैग सोनिक एंगल वन लेंगे या फिर अदर इस रेंज में बोट के स्पीकर्स भी आते हैं, अगर वो Speaker लेंगे और जब आप उनसे साउंड सुनेंगे, म्यूजिक सुनेंगे, तो उनका जो आउटपुट है वो 80 टू 90 परसेंट वॉल्यूम पर काफ़ी अच्छा आता है। बट जैसे ही आप वॉल्यूम को 50 परसेंट से नीचे करते हैं तो सारे के सारे जो बीट्स हैं वो गायब हो जाते हैं और सिर्फ वोकल सुनाई देती है। लेकिन इस Speaker में 50 परसेंट से कम वॉल्यूम पे जब आप सुनेंगे तो आपको पूरा कॉम्पैक्ट म्यूजिक सुनने को मिलेगा, पूरे बीट्स आएंगे, बेस आएगा। ये फीचर मुझे इस Speaker का बहुत अच्छा लगा है। ये फीचर सिर्फ जो हाई क्लास Speaker होते हैं like Marshall, Bose, JBL Charge 4, इन सब स्पीकर्स में देखने को मिलता है। सेकंड फीचर अब हम इसका डिस्कस करते हैं, इसकी बिल्ड क्वालिटी। इसकी बिल्ड क्वालिटी अमेजिंग है। इसके जितने भी बटन हैं स्पीकर्स में वो बहुत अच्छे हैं। जो रबड़ यहाँ पे यूज़ में लिया गया है वो काफ़ी अच्छा है। Speaker का रेस्पॉन्स रेस्पॉन्स बहुत अच्छा है। अगर आप हाई वॉल्यूम पे फुल वॉल्यूम कर देते हैं तो ये बार बार आपको अनॉय नहीं करेगा ये सब बोल के कि high volume, full volume, full volume, ऐसा ये सब चीज़ें इस Speaker में नहीं है। सिर्फ एक जो है प्लेन साउंड आता है जिससे हमें पता लग जाता है कि फुल वॉल्यूम पे ये Speaker चल रहा है। बिल्ड क्वालिटी की अगर आप बात करें तो देखिए आप यहाँ पे ये जो प्रोटेक्शन के लिए दिया हुआ है, जहाँ से आप चार्जिंग पोर्ट है इसमें और ऑक्स केबल है, और ये बहुत अच्छे से क्लोज हो जाता है, कोई बीच में गैप यहाँ पे देखने को आपको नहीं मिलेगा। जो इसकी मैश ग्रिल है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की बनाई हुई है और यहाँ पे जो रबर लिया हुआ है यूज़ में वो भी बहुत अच्छा है। थर्ड जो इसका मुझे इस Speaker के बारे में जो चीज़ अच्छी लगी वो है इसकी प्राइस रेंज। ये Speaker आपको 2000 से 2500 की रेंज में मिलता है और इस रेंज में ऐसा कोई भी Speaker नहीं है जो इस Speaker को बीट कर सके। अगर इसका नेक्स्ट कॉम्पिटिटर मार्केट में कोई है तो वो है JBL का फ्लिप 4। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, JBL का फ्लिप 4। JBL का फ्लिप 4 की जो मार्केट में भी प्राइस है वो सेवन टू एट थाउजेंड के आसपास है। उस, उस Speaker जितना जो साउंड क्वालिटी है वो आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। अगर आप फ्लिप फोर की बात करें तो उसका फ्रीक्वेंसी रेंज जो है वो करीबन 70 हर्ट्ज से स्टार्ट हो जाता है। मतलब Speaker की फ्रीक्वेंसी रेंज जितनी लो होती है उसका साउंड कंपोजिशन उतना ही अच्छा होता है। तो JBL Flip 4 का साउंड कंपोजिशन में जो फ्रीक्वेंसी रेंज है वो 70 हर्ट्ज से स्टार्ट हो जाती है। और इस Speaker में ऐसा टेक्निकली कहीं मेंशन नहीं किया हुआ है, बट जो मैंने इसका साउंड टेस्ट किया है उसमें मुझे सामने निकल के ये आया है कि ये 70 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी तक के लिए जो है अपना आउटपुट बहुत अच्छा प्रोड्यूस करता है। तो दोस्तों ये तीन ऐसे फीचर्स थे जो मुझे इस Speaker के बारे में आप सब लोगों को बताने थे। ये ऐसा Speaker है जिसको लेने के बाद आप रिग्रेट नहीं करोगे। और बाकी तो ये सब चीज़ें इंडिविजुअल पर्सन पे डिपेंड करती हैं कि उसे Speaker में क्या चाहिए। मेरे हिसाब से इस Speaker में सब कुछ है जो एक Speaker में होना चाहिए, और वो भी इतनी कम प्राइस में। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks a lot.